नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका मंडी 360 में। मैं हूं आपके साथ sandhya bisht. बात करेंगे इस वीडियो में गेहूं और सरसों के सरकारी भाव को लेकर कि अभी उत्तर प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश और राजस्थान में सरकारी मंडियों में यानी कि खरीद केंद्रों पर अभी क्या भाव चल रहा है गेहूं और सरसों का। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं मध्य प्रदेश से। दोस्तों, आपके सामने मध्य प्रदेश के गेहूं का भाव, जहां जिसमें अगर आज की बात की जाए यानी कि 25 मई की न्यूनतम भाव की अगर बात करें तो इक्कीस सौ नब्बे रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से ये भाव है। अधिकतम भाव की बात कर लेते हैं जो सत्ताईस सौ पैंतालीस रुपए प्रति क्विंटल है। और पिछले दिन की अगर मैं बात करूं यानी कि चौबीस मई की तो दो हजार यानी कि बढ़ोतरी देखने को मिल रही है न्यूनतम भाव में। इसी तरीके से अगर अधिकतम भाव की बात करें तो कहीं ना कहीं आज के भाव में कमी देखने को मिल रही है गेहूं के, क्योंकि उनचालीस सौ रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से कल का भाव रहा था, जो अधिकतम भाव आज का सत्ताईस सौ पैंतालीस रुपए है। और अगर बाकी दिन की बात करें यानी कि तेईस मई की तो अठारह सौ साठ भाव था न्यूनतम भाव, वहीं पांच हजार पचहत्तर रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से अधिकतम भाव था। तो आप देख सकते हैं कि कितना ज्यादा उछाल देखने को मिल रहा है, कहीं ना कहीं कमी देखने को मिल रही है, क्योंकि एक दो दिन पहले पांच हजार के लगभग था, वहीं उसके बाद उनचालीस सौ रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से, और आज देखिए अधिकतम भाव में कमी देखने को मिली है। लेकिन गनीमत यह है कि न्यूनतम भाव में कहीं ना कहीं वृद्धि देखने को मिल रही है। अब बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश के सरसों के भाव की, जहां पर अगर आज की बात की जाए 25 मई की, जहां पर न्यूनतम भाव की अगर मैं बात करूं तो सैंतालीस सौ पच्चीस रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से, वहीं अधिकतम भाव की अगर बात की जाए तो तिरपन सौ सत्तर रुपए प्रति क्विंटल है। और पिछले 24 घंटे की अगर बात की जाए तो 24 मई को ये जो भाव था न्यूनतम भाव वो तिरपन सौ बीस रुपए प्रति क्विंटल था, यानी कि कमी देखने को मिल रही है न्यूनतम भाव में। अधिकतम भाव की बात कर लेते हैं जिसमें कि पचपन सौ पचास रुपए रेट था प्रति रुपए क्विंटल था, और वहीं अधिकतम भाव में देखिए इस बार कमी देखने को मिली है। आज का भाव कुछ कम नजर आ रहा है। तेईस मई की अगर बात कर लेते हैं तो सैंतालीस सौ रुपए प्रति क्विंटल न्यूनतम भाव। अधिकतम भाव की अगर बात करें तेईस मई की तो उनसठ सौ पचपन रुपए प्रति क्विंटल भाव था। तो कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं कि अधिकतम भाव में आ, कमी देखने को मिली है। अब बात कर लेते हैं अगले राज्य की। देखिए राजस्थान का गेहूं का भाव आपके सामने खुल चुका है। 25 मई की बात कर लेते हैं तो आज का जो न्यूनतम भाव है वो बाईस सौ बीस रुपए प्रति क्विंटल है। इसी तरीके से अधिकतम भाव की भी बात कर लेते हैं जो चौबीस सौ इकसठ रुपए प्रति क्विंटल है। चौबीस मई की अगर मैं बात करूं तो देखिए जिस तरीके से बाईस सौ सत्तर रुपए रेट था उसी तरीके से कुछ हद तक कमी देखने को मिली है। और अधिकतम भाव की अगर बात की जाए तो अधिकतम भाव जो है वो इकतीस सौ रुपए है। तेईस मई की बात करें तो इक्कीस सौ रुपए प्रति क्विंटल का भाव था, लेकिन कुल मिलाकर न्यूनतम भाव में आप देख सकते हैं कि कहीं ना कहीं पहले उछाल देखने को मिला था, लेकिन कुछ हद तक थोड़ी कमी है, लेकिन पिछले दो दिन के मुकाबले फिर भी भाव जो है वो ज्यादा है। अधिकतम भाव की अगर बात की जाए तो इकतीस सौ रुपए प्रति क्विंटल है। अब बात कर लेते हैं राजस्थान के सरसों के भाव की, जो 25 मई की अगर मैं बात करूं यानी कि आज की, तो इक्यावन सौ रुपए प्रति क्विंटल न्यूनतम भाव देखने को मिल रहा है। अधिकतम भाव जो आप देख सकते हैं वो इकसठ सौ इक्यावन रुपए प्रति क्विंटल है। वहीं इसी तरीके से 24 मई की अगर बात करें तो पांच हजार रुपए प्रति क्विंटल था। बड़ी बात यह है कि यहां पर सरसों के भाव में उछाल देखने को मिला है न्यूनतम भाव में। अधिकतम भाव की अगर मैं बात करूं तो अधिकतम भाव में भी उछाल देखने को मिला है, क्योंकि पिछले 24 घंटे में छह हजार पैंसठ रुपए भाव था प्रति रुपए क्विंटल। इसी तरीके से 23 मई की अगर मैं बात करूं तो पैंतालीस सौ रुपए प्रति क्विंटल था और अधिकतम भाव जो था वो छह हजार आठ सौ चौबीस रुपए प्रति क्विंटल था। लेकिन बड़ी बात यह है कि जो अधिकतम दाम है, अधिकतम रेट है, वो MSP के अकॉर्डिंग ज्यादा देखने को यहां पर मिल रहा है। अब हरियाणा की बात कर लेते हैं। हरियाणा के सरसों के भाव पर नजर डालते हैं। 25 मई के जो स्थिति है न्यूनतम भाव की वो छप्पन सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल है। इसी तरीके से अधिकतम भाव की अगर मैं बात करूं तो छप्पन सौ पचास रुपए। तो आप ये देख सकते हैं कि हरियाणा में जो अभी स्थिति है वो MSP रेट पर ही सारी खरीद की जा रही है। तो ये आप देख सकते हैं कि भाव जो है वो इक्वल ही नजर आ रहा है। अब बात कर लेते हैं गेहूं की, तो गेहूं का भी जो रेट है वो कहीं हद तक MSP के भाव पर ही खरीदारी की जा रही है। लेकिन 23 मई में कुछ ना कुछ हलचल देखने को मिली थी जिसमें कि बाईस सौ अस्सी रुपए प्रति रुपए क्विंटल था। इसी तरीके से अधिकतम भाव में भी बाईस सौ अस्सी रुपए प्रति क्विंटल देखने को मिला था। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं उत्तर प्रदेश के गेहूं के भाव की। 25 मई की अगर मैं बात करूं यानी कि आज की, तो बाईस सौ बीस रुपए न्यूनतम भाव है प्रति रुपए क्विंटल न्यूनतम भाव। अधिकतम भाव की अगर बात की जाए तो चौबीस सौ रुपए प्रति क्विंटल अधिकतम भाव देखने को मिल रहा है। और वहीं 24 मई के हिसाब से अगर कंपैरिजन किया जाए तो बाईस सौ पचहत्तर रुपए प्रति क्विंटल के दाम से पिछले 24 घंटे का रेट था। इसी तरीके से अधिकतम जो रेट है वो चौबीस सौ दस रुपए देखने को मिल रहा है। और ऐसे ही हम 23 मई की अगर बात की जाए तो बाईस सौ पचहत्तर रुपए जो, जो सेम जो था वो 24 मई के हिसाब से ही था। उसी तरीके से अधिकतम जो भाव था चौबीस सौ पैंसठ रुपए देखने को मिला था। हालांकि हम देख रहे हैं कि आज का जो अधिकतम भाव है वो MSP के रेट से अधिक नजर आ रहा है। अब बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश के सरसों के भाव की, जो आप देख सकते हैं कि 25 मई यानी कि आज की अगर मैं बात करूं न्यूनतम भाव से शुरुआत करते हैं, तिरपन सौ बीस रुपए प्रति क्विंटल नजर आ रहा है प्रति रुपए क्विंटल। और अधिकतम भाव की अगर बात की, की जाए तो पचपन सौ बीस रुपए प्रति क्विंटल अधिकतम भाव देखने को मिल रहा है। वहीं 24 मई के हिसाब से अगर बात की जाए तो पांच हजार रुपए प्रति क्विंटल था। हालांकि इजाफा देखने को मिल रहा मिल रहा है न्यूनतम भाव में, कल कम था लेकिन आज थोड़ा ज्यादा नजर आ रहा है। अधिकतम भाव की अगर बात कर लेते हैं तो छप्पन सौ नब्बे रुपए प्रति क्विंटल है। हालांकि यहां पर कमी देखने को मिल रही है। इसी तरीके से तेईस मई की अगर मैं बात करूं तो सैंतालीस सौ रुपए प्रति क्विंटल, जो अधिकतम भाव जो था वो छप्पन सौ अस्सी रुपए प्रति क्विंटल। हालांकि हम देख रहे हैं कि जो दाम है वो MSP के रेट से कम नजर आ रहा है। तो दोस्तों, जो जिस तरीके से हमने चार राज्यों के मंडी भाव आपको बताए सरसों और गेहूं को लेकर, अभी भी लगातार वहां पर खरीद शुरू हो चुकी है, काफी दिन हो चुके हैं, लेकिन किसानों के द्वारा वहां पर अपनी फसल बेची जा रही है और भाव को लेकर जो लगातार हम आपको वीडियो दिखाते हैं, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई हो। और ये सरकारी आंकड़ों के हिसाब से जो सरकारी वेबसाइट है एजी मार्क नेट के हिसाब से ये आंकड़े आपको दिखाए हैं हमने। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए और मंडी से जुड़ी तमाम खबर पाने के लिए आप देखते रहिए Kisan Tak.
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।
Kisan Tak.
खाना है तो उगाना है।
Kisan Tak, खाना है तो उगाना है।
Kisan Tak,
खाना है तो उगाना है।
Kisan Tak,
खाना है तो उगाना है।
Kisan Tak,
खाना है तो उगाना है।
Kisan Tak, खाना है तो उगाना है।